यो दशक मा हमीले भूकम पर लगाएद कोवीड माहमारी लगाएद थुप्रे प्राकर्तिक विपत को सामना पनी यही दशक वित्र करनू परेओ तथा भी नेपाल को उर्जा छेत्र को प्रगतिर विकास को द्रिश्टिले यहरदा यह दशक मां करिवा हमी आठ से बाटा आज 29 मेगावाट उत्पादन शंबता मां पुगे चांँ यही दशक वित्रा मां हामी करिव 55 छपन पर्तिशत मा जनसंख्या को विधूत मा पहुझ को अबस्था बाटा आजा करिव 98 पर्तिशत को पहुझ मा पहुझ हुने परिश्थिते हैं हम्रों जाइनेर मानवाएज यही दशक मा ओईले हम्रों कुल ग्राष्ट उवभगता हारू को अबस्था जेच 47-48 लाख ग्राह करू मद्दे 30-50 परसेंट ले निशुल को विधूतिश्या उवभग गरी राखे को अबस्था यही दशक मा योर महतुपन उपलवतिको रूप मा रहाना गये को छा करेब 25-26 लाख उवभगता हरू ले ग्राह करू ले 20 उनिट बन्दा तला उवभग गरने रर त्यों निशुल को वभग गरने पर इस्थिती यही दशक मा निर्मानवाई को छे हामीले गराहिशी प्रियोजन को लागी मात्र होई ना उद्योगर और प्रुभधार को चेत्रमा संक्संग है अब हामीले बिकास को लागी उर्जाय को अवधारना पनी शुरूबाय को छा सिचाय को लागी विदोधी करन का कुराहर होई यह यावध दंगाले हेर दा अब यह दस बर्च पछिलो दस बर्च नेपाल को उर्जा छेत्र को विकास को निम्ती योटा विशेश और महत्र पुर्ण योटा अवशर बनना पुगे को छा और योँ उपलवदी हरूले आमरा सामनु नच शंबावना हरू आमरा निम्ती नच अवसर हरू पनि miten स्रजना करे कोछ तर फेरी योटा अरकोव सत्वेश पनी रह चा बने हरेक उपलवदी हरू अरेक संभावनाहरू संगाई के नया चुनोवती अरू पने आउचन ते आउदे जाने चुनोवती को उचित दंगाले बेवस्थापन करने रसंभावनालाई अजब वेभारिक बनाऊदे जाने उद्गाठित करने तुन्नीती बिदी र तुईचा शक्ती का साथ हमी अगारी बढ़ने हुन्छा अज़े सरकार ते बाटो मा अगारी बढ़ी राहे गोशा हमी संगा संभावनाहरू को द्रिष्टिले हर्दाखेरी यह एक दसत मा आज बर्ष मा हमीले एककाश बाइस है अज़ आगामे तीन चार महिना विद्रमा औरकुचार पान से मेगावाट आमी छेमाता नाशनल गृट मा जड़ान गर दाईचा यह द्रिष्टिले हर्दाखेरी पंद्र महिना मुष्वर महिना को अवधिमा डेड़ बर्ष को अवधिमा हमी एक जार बनना बड़ी विदूत उत्पादन गरने अबस्ता समा आई पुगे का रहेचा यह द्रिष्टिले हर्दा आगामी बारवर्षमा अब हमीरे अठेश हजार साथ से उत्पादन गरने सक्थेनु बढने कुड़ा होई न रहेचा आगामी उत्पादन गरने सक्थेनु अब एक शे बारवर्ष को इति यहां बाट इसाब गरदा रह तियां प्लस माइनस गुना गरदा खेरिता इसाब नो मिलना सक्थे तर पछिलों एक दसाब रह आज महिले अगी पंद्र से पंद्र महिना सोर महिना को अवदीमा एक जार बनना बड़ी मेगावट विदूत उत्पादन को जे अवस्ता शर्जना बहेगोचा यह द्रिष्टिले हरदा किरे आगामी बारवर्षामा आमी अट्था जार बनना बड़ी विदूत उत्पादन सहस डंगाले गरना सक्सां यह अधार निर्मान बड़ा गोचा तर मलाई शुरू-शुरू मां मंद्राले मां आमदा यह अट्थाइसाजार को बारे मां शॉल्फलामी कर देगा आथिम यह बड़ी अब इसको खपत को अबस्ता क्यों बनने पनी कोईली काई लागते अब तियो सम् विशेपन अडरेस्ता भाईशा तो अठाइसाजार आमी वेट सीजन मा तिसको ब्यवस्तापन कस्तरी गर्चूं बनने बारे मा पनी यह अचर्चा भाईशाग्यों दसजार मेगावाट नुरे अब बारत्सन निरे अदगर्ने कु और को यह अबरा महत पुन विशेष्ता को रूपमर रहेको विशेभने को वेट सीजन रो ड्राई सीजन को भीज़को ग्याप को पचिल्लो समय जलबायू परिवर्तन को परभाव जूनी इंटेंसिटी का साथ बर्दय गई राखे को चार्चा पानी बर्शाद होदा अती तरीर स्फुख्या को अबतश्थाले हमर disturben मसे से अनुपाथ जिक परत्यको अबर्द शेजन रो ड्राई सीजन मा उत्पादन को अनुपाद जिये चा तयो अनुपाद रोट ग्यापलाय। थबढ़ाउने लग हे राखे derived आ के अब तो ही श्क हैसाज़को अधेDAYर आगामी 12 बर्षा को म अठ्थाइश जार मात्र उत्पादन गरने कुराले हमरो राष्टिया आवशेक्ताला पूर्ती गरना को लागी। सहज अवस्ता तेती देखी देए ना हमेले यो आयाम बाट यो कौन बाट पने विशेले अध्यन गरने जरूरी छे। आज ड्राइशेजन और वर्डव सेजन को ग्याप अनुपात को अनुपात जरूरी बरदे गई गई राखे कोछा अगामी 12 बर्षा भित्रमा हामीरो खपत शहमत आगार को ब्रिद्ध जुन पात्महुदे गई राखे कोछा रा आमरो खपत का डाइनामिक से हरू जुन डंगल ले चाएं नय नय रूप में देखा पर न थाली राखे का चान। यु इस्तिति लेहरदा आगा में बारा बर्स अभित्र को ड्राइ सीजन को व्यवस्तापन को नीम्ती आमिल वेट सीजन में उत्पादन कोती गर्नु पर्चापन रिशा गर्नु पर्ने ठाहूमा में आई पूएगाचा।